ब्रह्म ध्वनि। ओ ऐसी वाणी बोलिए, मन का आपा खोल, औरन को शीतल करे, आपऊँ शीतल हो। आज हम सभी पाठ एक ध्वनि, जिसके लेखक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इस पाठ को पढ़ने से पहले इस पाठ के कुछ शब्दार्थ है, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। मृदुल यानी कोमल, पात पत्ता, गात यानी शरीर, निंद्रित सोया हुआ, प्रत्यूष प्रातःकाल, तंद्रालस नींद से अलसाया हुआ, लालसा कुछ पाने की चाह, अभिलाषा, इच्छा। इस कविता को अपन पढ़ेंगे उससे पहले इस कविता का पहला अंतरा, जिसका आप दौरान करेंगे। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। सुनेंगे। अभी ना होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। इस अंतरे का यदि अपन प्रसंग देखें तो इस प्रकार है। प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक बसंत भाग तीन में संकलित कविता ध्वनि से है। कविता के कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है। इस कविता में कवि का जीवन के प्रति आशावादी दृष्टिकोण दिखाया गया है। कवि का यह मानना है कि हमें जीवन के प्रति आशावादी रहना चाहिए, अपनी उम्मीदों को नहीं छोड़ना चाहिए और पूरी सकारात्मकता के साथ, पूरे जोश और उत्साह के साथ जीवन का आनंद उठाना चाहिए। तो इससे पहले हमने इस अंतरे को पढ़ा था, अभी ना होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। इस अंतरे की व्याख्या इस प्रकार है।
अपन जब व्याख्या करते हैं तो पहले जो शब्दार्थ अपन ने देखे तो उनको ध्यान में रखते हुए इसकी व्याख्या करेंगे। कवि मानते हैं कि उनका अंत अभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि उनके जीवन में अभी अभी कवि के जीवन में अभी अभी अमृत रूपी वन में वसंत रूपी यौवन आया है। अतः अभी उनका अंत नहीं होगा। कवि मानते हैं कि उनका अंत अभी नहीं होगा, क्योंकि वह आशावादी है, जैसा कि हमने जाना, और इस गुण की वजह से वह मानते हैं कि अभी उसका अंत नहीं होगा। जब तक वे अपने उद्देश्य की पूर्ति नहीं कर लेते, तब तक उनका अंत नहीं होगा। क्योंकि अभी जीवन कवि कहते हैं, क्योंकि अभी कवि के जीवन में अमृत रूपी वन में बसंत रूपी यौवन आया है। अर्थात एक नए उत्साह और जोश का आगमन हुआ है। उनके जीवन में फिर से वसंत ऋतु में चारों तरफ़ फूलों की भरमार है और उसकी खुशबू फैली है, जो कि बहुत ही सुंदर लगती है। अतः अभी उसका अंत नहीं होगा। यही कारण है, जैसा कि अभी उत्साह जोश की अधिकता है तो अभी वह कुछ दिन ठहरेगा और उसका अंत अभी नहीं होगा। ये तो पहले अंतरे का था। इसी का दूसरा अंतरा कविता का है, इसका एक बार दौरान कर लें। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निंद्रित कलियों पर, जगह एक प्रत्युष मनोहर। इस अंतरे का प्रसंग है। प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन में संकलित कविता ध्वनि से है। कविता के कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है। उपर्युक्त पंक्तियों में कवि ने प्रकृति की सुंदरता से मनुष्य के मन के भाव कोमल और सुकुमार बन जाते हैं, ये बताया है। मनुष्य प्रकृति से प्रेरणा लेता है और उसमें नए उत्साह, जोश का संचार होता है, यही सब कवि ने बताया है। इस अंतरे को अपन फिर से देखें। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निंद्रित कलियों पर, जगह एक प्रत्युष मनोहर। इस कविता का हमने प्रसंग देखा। अब हम अपन इस कविता की व्याख्या करेंगे। कवि प्रकृति का वर्णन करते हुए कहते हैं कि चारों ओर वृक्ष हरे भरे हैं, पौधों पर कलियाँ खिली है जो अभी तक सो रही है। पौधों पर क्या खिली है? कलियाँ खिली है और वो अभी तक सो रही है। कवि कहते हैं, मैं सूर्य को लाकर, मैं सूर्य को लाकर इन अलसाई कलियों को जगाऊँगा। जो आलस्य में ये कलियाँ सो रही है, कलियों का काम तो विकसित होना है, लेकिन वो आलस्य में सो रही है, उसको जगाने का काम कौन, क्या कौन करेगा? कवि करेगा। और किसके माध्यम से करवाएगा? सूर्य के माध्यम से, सूर्य को लाएगा। पंक्तियों के माध्यम से कवि ये भी कहना चाह चाह रहे हैं कि निराश और ज़िंदगी से हारे लोगों को, कैसे लोग? निराश और ज़िंदगी से हारे लोगों को मैं जीवन दान दूँगा। जो हार गए हैं, निराश हो गए हैं, उनको कवि क्या देना चाहता है? जीवन दान देना चाहता है। और कवि, कलियों को जगाने के लिए वो क्या लेके आएँगे? सूर्य लेके आएँगे। देखो, कवि ने अभी आशावादी माना है। कवि प्रकृति का वर्णन करते हुए कहते हैं कि चारों वृक्ष हरे भरे हैं एवं पौधों पर कलियाँ खिली है जो अभी तक सो रही है। कवि कहते हैं कि सूर्य को लाकर इन अलसाई कलियों को जगाऊँगा। तो अपन ने व्याख्या की, इसका अर्थ यह निकला कि वह युवा पीढ़ी में नई प्रेरणा और उत्साह का संचार करेंगे। जिस प्रकार उन कलियों का माध्यम का, कलियाँ क्या है? युवा पीढ़ी है, और इसमें नई प्रेरणा और उत्साह का संचार कौन करेगा? कवि सूर्य के माध्यम से कलियों को जगा रहा है। ऐसी वो नई जागृति उन्हें जागृत करेंगे। जिस प्रकार सूर्य के आने से प्रकृति में एक नया जोश और उत्साह आ जाता है और चारों ओर हरियाली और फूलों की नई नई खुशबू फैल जाती है। ये बहुत ही सुंदर प्रकरण है। पंक्तियों के माध्यम से कवि ये भी कहना चाह रहे हैं कि निराश और ज़िंदगी सॉरी निराश और ज़िंदगी से हारे लोगों को मैं जीवन दान दूँगा। जिन लोगों को निराशा ने घेर लिया है, अर्थात वो हार मान चुके हैं, जीवन से मैं उन लोगों के जीवन में भी बाहर ला दूँगा। जिस तरह से फूलों की बहार बसंत ऋतु में चारों ओर फैली हुई है, इसी तरह मैं भी युवा पीढ़ी को एक नया जीवन दूँगा। बसंत ऋतु का काम क्या है?
वो फूलों की बहार लाती है और उस प्रकृति में फूलों की बहार फैला करके प्रकृति को खुशनुमा बना देती है। उसी प्रकार कवि कहता है कि मैं भी बसंत रूपी बनकर इस युवा पीढ़ी को नया जीवन दान दूँगा। आप सभी इस पीडी पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं, जब आप लिखते हैं तो इसको इसके माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हैं। यदि किसी तरह की दिक्कत आती है तो आप वीडियो को रोक रोक करके इस पीडीएफ को देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और उसके माध्यम से आप इस व्याख्या को भी लिख सकते हैं कक्षा कार्य के रूप में। और विशेषकर आपको गृह कार्य में तीन तरह के प्रश्न करने हैं जो इस प्रकार हैं। कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत अभी नहीं होगा? इसके लिए हमने पहला अंतरा पढ़ा था। पहले अंतरे की जो व्याख्या है इसमें आप देख रहे हैं कि कवि को विश्वास क्यों हो गया था कि उसका अंत अभी नहीं होगा। देख लीजिए, आप देख रहे हैं कवि मानते हैं कि उनका अंत अभी नहीं होगा, क्योंकि क्योंकि उत्तर देव बता रहा, देख लीजिए आप, अभी अभी जीवन के कवि के जीवन के अमृत रूपी वन में बसंत रूपी रूपी क्या आया है? यौवन आया है, अतः अभी उसका अंत नहीं होगा। कवि मानते हैं कि बसंत जब आ जाती है तो नई उत्साह, नया नई ऊर्जा और नया उत्साह रहता है। इसी प्रकार जब तक उत्साह है तब तक कवि का अंत नहीं हो सकता, यह उनको विश्वास है। बसंत को ऋतुओं का बसंत को ऋतुराज क्यों कहा गया है? बसंत को ऋतुओं का राजा क्यों कहा गया? सीधी सी बात है, आपने देखा होगा बसंत के लिए आया है, इसमें कलियाँ खिल रही है और प्रकृति पूरी झूम रही है, प्रकृतियों में नई तरह की ऊर्जा है और जो बाकी की ऋतुओं में नहीं है। और उदारवादी नीति जिस प्रकार के राजा होता है और उसकी उदारवादी नीति कैसी होती है और सबको खुश रखने के लिए सबके अंदर उत्साह और जोश भरने का काम राजा का होता है। इसी प्रकार सभी ऋतुओं में से भी श्रेष्ठ ऋतु बसंत ऋतु है और बसंत ऋतु में विभिन्न तरह के फूल और पौधों पर कलियाँ, ये एक नया जोश रहता है, नई प्रकृति दिखती है। बाकी की ऋतुओं में ऐसा नहीं होता है, लेकिन बसंत ऋतु में होता है, फूलों की गंध, इस प्रकार के अधिकांश बदलाव बसंत ऋतु में ही है। इसलिए बसंत ऋतु को ऋतुओं का राजा का है, इसलिए ये आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। फिर तीसरा प्रश्न आपके लिए, हमने शुरुआत में ही कुछ शब्दार्थ लिखे थे, वो तीसरे प्रश्न के रूप में आपको शब्दार्थ लिखने हैं। इस प्रकार ये तीन प्रश्न आपको गृह कार्य के रूप में करने हैं और कक्षा कार्य में आप इनकी दोनों प्रसंगों की व्याख्या लिख सकते हैं और सुंदर ढंग से लिखो और अपनी कॉपी व्यवस्थित रहे, सबको अच्छा दिखे। और कल के वीडियो के लिए आप अगली जो आपकी कक्षा होगी उसमें आप तैयार रहें। वैसे हम सभी पढ़ाई के लिए तैयार हैं, लेकिन कुछ मन ऐसा बन गया होगा आपका और शुरुआत भी अभी कर रहे हैं, तो आप सभी मन लगा करके पढ़िए और अपनी सफलता को उच्च शिखर दीजिए। भगवान से यही दुआ करता हूँ कि आप मन लगा करके पढ़ेंगे और अपना काम व्यवस्थित ढंग से सुंदर अक्षरों में लिखेंगे और कॉपी किताबों पर कवर चढ़ा करके रखेंगे। यही आशा मैं आपसे रखता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद।